यहां के नहीं तो यह लोग BJP के आफिस को भी जा रहे हैं, चंदू पाटिल से भी मिल रहे हैं यह चंदू पाटिल वो शक्स है जो महबस की बाहर डैंस करता है, डैंस और गाना क्या? खून से रंदेंगे? किस के खून से रंदेगा? मुसल्मानों के खून से रंदेगे वाले गाले पर तू नाचता है मज़ितों के बाहर और मुश्लिम महलों में आकरके अपने आपको सेकुलर साबित हिंदू राष्ट्र बनाने का सपना कायम हुआ हिंदू राष्ट्र बनाएगा तेरे बाप को राज नहीं है तेरे बाप का राज नहीं है हिंदूस्तान में अगर किसी का राज है तो हिंदूस्तान के संविधान का राज है बाबा साब अम्बार का रस का राज है नदेर उस्ताज राज है सनातन धर्म को स्तापन करना छोटा मोधी बनेगा छोटा मोधी अरे छोटे छोटा भीम देखा है तू डोरे मान यहाँ पर मुस्लिम मुस्लिम चौप पर आया बुर्थू मुस्लिम चौप पर चार लोग लेके निकल रहे हैं मैं डेवलप्मेंट करतू आरे तेरी डेवलप्मेंट की आई सी किताई से पहले माफी माँ माफी माँ मुस्लिमानों से जिनके मस्दिद के बाहर तू ऐसे कहने लगा करके ना चाहा है माफी माँ मुस्लिमानों से गुलपरगा नार्थ क्लांस्वेंसी पाकिस्तान मनती थी तिया वैयान है तेरा क्या बात है तेरी हिंदुस्तान का मुसल्मान तो किसी गैर से सर्टिफिकेट की ज़रत नहीं है हिंदुस्तान मुसल्मानों का था मुसल्मानों का है खयामत तक मुसल्मानों का रहेगा आज मुझे तकलीफ होती है तो हनुमंत यर्संगी हमारे लिए आके खड़ा होता है हमारे लिंगाएट भाई हमारे लिए खड़े होते हैं हम वो बराबर हैं वो हमारे से बड़े भी नहीं हम उनसे बड़े भी हैं वो हमारे इसलाम की तारीक खाजा बंदनावाज गेश दुराज रहमतुल्ह अले किये सर्जमीन और या कराम किये सर्जमीन चानव बस्वेशवर की यह सरजमीन कभी जात-पाथ के नाम पर तक्सीम नहीं हो सकती इस मिठी पर हमेशा से सेक्लरिजम का बोल वाला रहा है इंशाला हम इसको छोटे भीम के हाथ में देने के लिए तैयार नहीं है दोरे मान के लिए तैयार नहीं है इतिहात को खायम किया जाएगा फिर से तारीक लिखी जाएगी इंशाला तरहा हमारी माय और भेने जाएगा आपर कसीर ताइदा आपने बैटे हैं आपको इस एलेक्शन की एहमित का आइसास हो चुका है आपको खुलबरगा के अंदर हिंदु-मुस्लीम इतिहात को खायम करने के लिए मुसल्मानों को सर्फ उठा करके जीने के लिए आपको मजबूती से काम करना है पैसे बाटने के लिए आ रहे नासिर के पास पैसे नहीं है नासिर के पास पैसे की सरूरत भी नहीं है नासिर पैसे नहीं कमाया है मगर दो लोगों के दिलों में इज़त को मौपत कमाया है इज़त कमाया है यह पैसे काम आने वाले हैं आपको पैसे वाले काम आने वाले हैं मिलत को कभी काम आने वाले नहीं है इंडुस्तान का ऐसा कोई कोना नहीं जहाँ पर मुझानवानों ने अपने खूम से इस मुल्क को आजाज करने के लिए इस जट्टी को दन नहीं दिया एंटी कन्वर्शन खानून बनता है असम्बली में बहस नहीं होती आजाज के हिजाब के मामले पर जब बहस होती है असम्बली में आपको तकलीफ हुई के नहीं हुई अलंग के मामला 165 लोगों को गिरफतार किया गया है 10 हमारी बहनों को गिरफतार माँ को गिरफतार सुबाद चार बजे दर्वा से तोड़ करके हमारी माँ और बहनों को घजिट कर पोली स्टेशन लेके गया है जेल को लेके जा रहा है कि आपके दिलों को तकलीफ हुई की नहीं हुई अइलान करता है कि हम मस्जिदों को पर जा करके लाउड स्पीकर मिका लेंगे हनुमान 40 साज लगाएंगे क्या आपको घुसा आया के नहीं आया बताईए मुझे मेरी माँ और भेनों ते पूछना चाता हूँ आप से हमारी इज़त है आप से हमारी पहचान है हवातिन सियासत में होना चाहिए नहीं होना चाहिए बहस में नहीं करता मुझे जरूरत नहीं है Islam ने हमको सिखाया है कि ये औरत के ख़़वों में जननत होती मेरी मा के ख़़वों में मेरी जननत मिरी बेंड कि मुझे फगर है कि ताली में आपका है हमारी भीई के साथ किस करह से रहना है उससे सुलूक के साथ आज ये सियासто में हूँ इतनी मुश्यल रखाश्त है जब भी इस्लाम को खत्रा आया है हमारी मां और भेनों ने खड़े होकर करके इसलाम की हिफादद करने का काम किया है आज फकर है हमें के वो स्कूल की नौजवान बच्ची आपको याद होगा मंडिया के अंदर मुश्कान नामी वो बच्ची जो RSS के बेड़ी है उस पे हमला करते हैं तो एक चोटी सी बच्ची हमारी बेहन नारे तक्बीर को बुल शकायत नहीं इस जो बर्षर से आमकी खामोंशी से लागत चाहलात जो मुझसलत तार पर हम पर हम्ने हो रहे हा झाल्यू वह मुझसलत तो हम तर हम तो कमदुवर ऑव साबित करने की कोशीश की जा रही है हमको रोजगार की फिकर नहीं है, हमको पैसे की फिकर नहीं है, एलेक्शन में कितना पैसा कौन देगा, कितने चिंचलने वाले हैं पैसे, आर दिन, दल दिन, पंद्रा दिन, कितने पैसे होना, अमा आत्मार रोगो, दस हजार रुपए आपको दिया जाएगा ये गोट के लिए, आपके बेटी का हिजाब निकाल करके बार खिराना, आप हिजाब नहीं पेना, मंजूर है आपको, मंजूर है माँ, बोलिए हवाज नहीं हा रही, पूरे कुल पर एकी खवार तिन, कुछाना हवाज, एक लाग देता हूँ, एक लाग रुपए अगर कोई देता है, आपके महले के मस्जित पर, हडुमान चालिसा लौट स्पीकर पर लगाएंगे, कि आपको मंजूर है, मंजूर है, मंजूर नहीं है, आज की हालाद, एलेक्शन नहीं है, ये तारीक है, यहाँ पर तारीक को दर्च करन है, यहाँ पर हमारे वजूद को साबिद करना है, हम जिन्दा है, हमारे में गयरत है, हमें इज़त है, यहाँ पर जिन्दगी गुजारना है, शान के साथ हमारी आगे आने वारी नसले गुलबर का शहर के अंदर सर उठा कर कारोबार करेंगे, हर मामले में तकलीफ, मगर ज K4-5 गुट्तेदारों के लिए काम कर रहे हैं इस पांच गुट्तेदारों के लिए काम कर रहे हैं मार्केट के अंदर है किला बंडी वालों को नीका अला जाता है दो-दो महिने तक वेड़ोजगार कि सूपर मार्केट में कार्पुरेशन कामप्लेक्स में 20 महीने से हमारे मुस्लिम ताजीर लाइट लगकर अंधेरे में कारुबार कर रहे हैं इंदुस्तान के आजाजी से पहले का मामला और अब एलेक्शन में मुझे समझ में नहीं जा रहा किस हिम्मत के साथ किस जुरत के साथ किस यकीन के साथ आपके बीच और्ट मगने आ रहे हैं वो लोग और दीजिए बेड़न बहुत अच्छी है सीट बचेगी और तक्सीम मत कीजिए मैं आपसे पुष्ता हूँ पांच साल हमने कमजोरी मैसूस की रहे मिल्लत बर्के दुष्वरों के सामने लाचार मशूस किया है ये एलेक्शन में निकलने वाले बारिश के मेंड़ मैंने आवामी बेड़ारी के प्रोग्राम में जो 40 तिन ससाथ जो 4-4 गंटे मैं निकला हूँ उसी दवरान मैंने कहा कि एलेक्शन जब आएगा तो मार्केट से चंद लोग निकलेंगे सीट बचाना है मेरं बोर्ट में जारे तो बीजे पी जीती शाहिए आपको याद होगा याद है ये लोग जो बारिश के मेंड़क है ये गरीब के खिलाफ होने वाले जुम के खिलाफ कभी खड़े नहीं होते ये एलेक्शन गुलबरगाश शहर के तारीक का ऐसा एलेक्शन है गुलबरगाश शहर का एक एक ओट की किमत चालीस यम्मेले के ओट की किमत से जायद है अल्ला के वास्ते अल्ला को आजिर नाजिर रखर आप लोग अपने ओट का इस्तिमाल कीजिए बहुत लंबी लाई हमने लड़ी है बहुत लंबी लड़ाई लड़ा हूँ इन पान साल कि जो कमजोरी मिल्ड के सामने थी में समस्ताओं के इंडुस्तान के आजादी के बाद से लेकर अब तक इतना कमजोर मुसालबान कभी महसूस नहीं किया कभी महसूस नहीं करनाटका के असम्बली इंतखावाद की पहली मीटिंग में जैस पर तश्रीफ करनाटका दलिट सेना के सदर मेरे भाई हन्मत जी यलसिंगी सहाब मेरे बड़े भाई जाविद वागवान सहाब दैस पर मौल्योद लुक्रिदिन तोला जैमत अलाए की तरदा के खलीफा नहीं सहाब इस महले के हर्कियाती लीडर एक्स कॉर्परेटर आजम पटेल सहाब दैस पर मौजूद अवजाल महमूद सहाब उस्मान सहाब कुछी दिनों पहले कांगरिस कुछ छोड़ करके जनता दल में शमूलियत हासिल करने वाले नौजवान साथी इनायत सहाब इमाम सहाब और माजरच चाहता हूँ बुलबरगा शहर के एक सीनियर सियासी परस्नालिटी जिनोंने बुलबरगा कॉर्परेशन में बहाइसियत मेयर, डेप्टी मेयर, कॉर्परेटर जिनोंने गुलबरगा की सियासत के उतल उतल को देखा है इस महले में इस दाइस में मौजूद इकवाज शिनिफरुश सहाब शाहिन कांज सहाब अनुवर सहाब तौफिक पटेल सहाब नईयर सहाब तमाम लोगों के नाम ले सकता हूँ मगर वक्त की खिल्लत बुजर्गों नौजवान साथियों परदा नशीन मेरी माँ और बहनों अस्सलाम वालेकुम रहुतु ल्लाहि और बरकातु अलेक्शन के दौर का नौमिनेशन के बाद गुलबरगार नौर्ट कॉंस्क्रिंसी में ये पहली मीटिंग अप्र रह्मत को बनसाया है बहुत सारे लोगों ने कहा कि मीटिंग को कैंसल किया जाए मगर इसलम वाद के हमारे पार्टी के जिम्मधार नौजवान साथियों ने कहा कि नाजिर साथ अगर बारिश भी होती है तो आप आईए हम प्रोग्राम करना चाहते हैं मैं उनके जजबे को उनकी इस मुहबत को सलाम करता हूँ और अपनी बात शुरू करने से पहले अल्लामा अकबाल का ओशेर जो सियासत को लेकर सियासत के मायने बताने के लिए उन्होंने कहा था सबक फिर पढ़ तक अदालत का सुजात का लिया जाएगा तुझसे काम ख़ूमों की इमामत का अभी उस्तार है अभी उस्तार भीज़ा है ये शेद अल्मा अकबाल साहब ने सियासत किस तरह से की जाएगा लीडर किस तरह से होना चाहिए ख्यादत के माने क्या है सियासत के माने क्या है तमाम चीज़ों को इसी एक शेर में उनों नहीं परवाए मुझसे खब्ल हमारे साफियों ने इक्बाल सहाब ने, यरसंगी सहाब ने, मौलाना वकार अश्रफी सहाब ने आदम पडेल सहाब ने आप उसके बीच बहुत सी ऐसी बाते रखी जो इस गुलिष्टा पांच सालों में हमारी दर्मियान हुए है हर मामले में हर इशू पर जो बरसर एक्तदार है उन खामोश रहे एक तरफ जिनको जिम्मेदारी जी गई है वो खामोश है और दूसरी तरफ यरसकी साहब ने का कि आज जो सियासी मंजर हिंदुस्तान में है करनाटका में है गुलबरगा में है वो मंजर ये है ये फाशिस ताकतें कमुनल ताकतें मुसल्मानों को कमजोर बताना चाहती है दलित भाईयों को कमजोर साबित करना चाहती है पिछड़ है वोर्बों को कमजोर साबित करना चाहती है मुसल्सिल तार पर आप चाहे किसी अकबार को खोलिए किसी कीवी चैनल के चैनल को आप फरड़ करके देखिए मुसल्सिल तार पर मुसल्मानों को टार्गेट करनी की साधिशे हो रही है मुसलमानों के खिलाब बात कर रहा आज का एक निजाम बन चुका है एक फैकलन बन चुका है हम खामोश है हिक्वत के नाम पे खामोश है हम को पूचा जाता है कि साबिद करो कि हम हंदुस्तानी है मुसलमानों को पूचा जाता है जनार्जी के जरीए CW-A के जरीए हम मुसल्मान जिन्हों ने हिंदुस्तान के इस आजाजी के लिए सबसक्त पहले पहले अगर किसी ने की अंग्रोजों के खिलाफ तो ये हम मुसल्मान हैं जिसरा जुद्ध दौला हो तो हज़रती कुछतान रह्मतुला आला है हिंदुस्तान का ऐसा कोई कोना नहीं जहां पर मुसल्मानों ने अपने खूम से इस मुल्क को आजाज करने के लिए इस जर्टी को दंग नहीं दिया ऐसा कोई इलाखा नहीं जहां पर हमारे उल्मा एकराम को शहादत नहीं गी हो इस अग्रोजों आज हमसे पूचा जाता है उसके बाद शहर में इतिजाज हुए हिंदुस्तान भर में इतिजाज हुए हमारे दलित भाई हमसे खंद अब अखंदा मिला करके लड़ाई में शामिल रहें करना लगा में हुकूमत बीजे पी के आती है हिजाब का मामला हमारी बेहनों को जो स्कूल पढ़ते हैं कालेज पढ़ती है उन से पूचा जाता है उन पे उंग्लिया उठाई जाती है कि हिजाब पहन कर स्कूल नहीं आए एतिजाज होते हैं सबसे पहले हिजाब के ताईर में अगर किसी ने बयान जिया है तो आपका भाई नासर उसरु उस्ताद है देख लीजे से यहनार्शी के मामले में इसी रबले के मामले में जिस दिन राज्यसभा में बिल पास हो रहा था जिस दिन राज्यसभा में बिल पास हो रहा था उसी दिन उसी राज बाकर फंक्शन हाल में गुलबरगा शेर के तमाम सोशिल एक्टिमिट्स को मजभी रहनुमाओं को जमात के जिम्मेदारों को प्रोग्रेसिव ठिंकर्स की मीटिंग जो है बाकर फंक्शन हाल में बुलाई गई और उस मीटिंग में तई किया गया कि हम सबसे पहले इतिजाज करेंगे मुस्लिम चौक पर इतिजाज होगा उसके बाद गुलबरगा बंद किया जाएगा और अलहमदुलिल्ला गुलबरगा शेर के उस इतिजाज ने हिंदुस्तान में एक मिसाल कायम की वो मिसाल मेरे पहल से नहीं थी बलके गुलबरगा की गयूर अवाम के इतिजाज को साबिच करने के चारएगा मुझे गिरफ्तार किया गया आदा गंटे के अंदर पचास हाजार से जायद लोग रोट कर उतर आएग अजान कर मामला हमारे मस्जिदों तक आ गया है हमारी मरकजी मस्जिद तक पहुँच गया है जो सुपर मार्केट में है उस मस्जिद तक पहुँच गया जेवरगी का एक फिरकाफरस्ट पहुँच गया यह एलाज करके कि मस्जिद से माइक निकाला जाएगा स्पीकर निकाला जाएगा हनुमान चलिशा लगाऊंगा मैं मुभरत बाद पेश करता हूँ हिंदुस्तान की इस तारीक को जो हिंदु मुस्लिम इत्याद को दर्शाता है हमारे दलित भाई सुबा सुबा हनुमान त्यरसंगी वहाँ पर उनकी टीम को लेकर मौजूद थे और बेखाफ होकर बगर किसी जिजक के साथ यह ऐलान किया गया कॉर्ण माइक्रा लाल है जिसमें जुर्ट है कि मस्जिद कि सामने आकर के लाउड स्पीकर को लिकालने की जुर्ट करेगा देखेंगे इसका ऐलान हम जो है मीडिया के सामने करने वाले यह गया सिम सुवा से लेकर शाम तक हम वहाँ पर मौजूद मुसल्सल तोर पर इन पांच सालों में आपने कोविड देखा कोविड के अंदर रमदान का मुबारक महीना इफ्तार के लिए पर्मिशन दिया गया जब इफ्तार लेने हमारे रोजदार भाई निकलते हैं तो पॉलिस कॉलिस्टेबल उनको पकड़कर कर पाइड वालेंटियर्स, RSS के वालेंटियर्स BJP के वालेंटियर्स वो रोजदार को पकड़कर के पाइड दाल रहे ते तकरीब़ पांच हजार कितने पांच हजार रोज़दारों को जो है जो इफ्तार लेके जा रहे थे उनको गिरफ्तार करके उनको उनकी गाड़ी सब्सक्राइब मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान में कहीं पर भी कोविड के दौरान, लॉकडान के दौरान कहीं पर भी इतजाद नहीं हुआ गुलबरगा शेहर के अंदर बस्टैंड के सामने बस्टैंड में कहुँचने पहले संत्राशवाडी में यहाँ पर अगर कोई संत्राशवाडी का जिम्मेदार है तो भूच दिए संत्राशवाडी पर जाकर के वहाँ पर सरकल इंस्पेक्टरेस के साथ बहस किया हूँ मैंने कहा कि जब इजादत आते हैं तब रोज़दार घर को इफ्तार लेने आते हैं तो क्या वज़ाए कि आप गुरे अफ्तार करते हैं वहाँ से बस्टेंड के सामने जा करके इतजाज करने का काम वहाँ पर धरना बेटने का काम हिंदुस्तान के अंदर कहीं पर भी कोविड के अंदर इतजाज नहीं हुआ आपके इस भाई ने सियासत एक्तिदार को हासिल करने का जरीया नहीं है बहुत से लोग सियासत को इतना आसान बना दिये हैं सियासत को मज़ाग बना दिये बई क्या फाइदा हो सकता है क्या नुक्सान हो सकता है ये जाती फाइदे के लिए सियासत करना छोड़ दीजिए आज पुरे जिले की नज़र नहीं हैदराबाद करना तक है कि नज़र गुलबरगा शेहर के तरफ क्या वज़ा है उसकी उसकी वज़ा सिर्फ इतनी है कि गुलबरगा की गयूर आवाम कभी मजबूरी में ओट करने की खामिल नहीं है खायल नहीं है यहां के गयूर ओटर्स एक आवास को हिकरना ड़ा के अंदर देने का काम करते आए हैं और मुझे पुरी हुमित है इंशालला उताला कि इस एलेक्शन के अंदर फिर से इत्याद को कायम किया जाएगा इत्याद हमारे नस्टनस में है आज लोग निकले हैं शीट बचाना है मुझे बड़ी तकलीफ होती है बड़ी तकलीफ होती है साथ सीट बचाना है एक होकर के ओटिंग करना है बेशक एक होकर के ओटिंग करना है जीडियस का ओड़ बैंक 15,000 कांग्रेस का ओड़ बैंक 7,000 बीजे पीली 85,000 फिल्स बुक पे दिकाले तो बुच्च गुत्यदारों के सामने जाओ गुत्यदार वही बात कर रहे हैं थोड़े लोगों को कांग्रेस वरकर्ट को देजिए समझाओ लोगों को मैं आप से पूछना चाहता हूँ जहां पर इकबाल साब शिर्णी फरोष साब मौजूर है नईयर साब मौजूर है जावित साब आठियों साब मौजूर है 1978 में गुर्परगा शहर के क्या मामला आते मुझे मालूम नहीं मैंने सुना हैं कि मार्केट मज्जीज में कुछ गिलाज़त थे की गई किसी के गुंडागर्दी बहुत ज्यादा थी तो खमर साब वहां पर पर जाकर के लड़ने का काम किये और अहम्दुलिल्ला गुलपर का शहर के पूरे मुसल्मान मुंकर साब आज इसलाम अबाद के इस प्लाटफॉर्म से पहले मिंटिंग से मैं उन कांगरेशी भाईयों से पूछना चाहता हूँ पूछना चाहता हूँ कि अगर उस दोर के मुसल्मान अगर यही हिसाब किताब करतें यही सवाल करतें कि कांगरेश से तो पांच बार चाहे बार मुहम्मद इलिशाब जीत के आए हैं यह मिले हैं कि अगरेशी मेंबर हैं बताएए ओट बैंक का हैं इस तरह से जीता जाएगा कितना ओट बैंक था बुस्रीम लिग को से पहले इख्वाल साब जीरो जीरो ओट बैंक से गुलबरगा शहर के अंदर यह मिले जीतने का कामुद दौर के मुसल्मानों ने किया है यह हमारी तारीख है यह हमारी पहिचान है और जो यह मिले थे वो खामुश थे उन मामलात में उनके ओट कितने थे दो हजार दो हजार ओर सिटिंग यह मिले आज हम से पूचा जाता है कि पंदरा हजार है साथ हजार है कैसे होता क्या होता भाई यह हिसाब किताब मैथेमेटिक्स का काम नहीं है सियासत हिसाब किताब करना है तो तिजारत करो फाइदा और नुक्सान करो यह सियासत सदाकत का है अदालत का है सुझात का है तुझ मेने सदाकत है तुझ मेना अदालत है सियासत करने निकले हो ये लोग जो हिसाब किताब बताने के लिए हैं उनको बताईए तारीक उनको बताईए जो आज गुलबर्गा शेहर के यम्मेले साहिब है मौतरमा है उनके शोहर गुलबर्गा शेहर के अंदर जो एलेक्शन जीते हैं चोटी मोटी पार्टी से ही जीते हैं, बड़ी पार्टी से जीत नहीं हुई है, जो चोटी मोटी पार्टी बोलने वाले, वही चोटी मोटी पार्टी से वो जीत के आए हैं, अगर उस दोर में यही इसाफ करने वाले रहते, तो मर्हूम खमुल उस्लाम साफ यम्मेले कभी न बन सकते थे आज उनके अहलिया कमूट में मिलें यह जमूरियत है यह डेमोक्रासी है इसमें बड़े प्यारे खेल होते हैं कामरेस के सबसे बड़े लीडर जो हिंदुस्तान के हमारे इलाखे के हैं मलिकार्जुन फर्गे सहाब आप से पूछ रहा हूं कितने होटों से उनकी जीत हुई थी इस बार तो शिकस हुई उससे पहले कितने होटों से जीत हुई थी असी हजार से जीत असी हजार से गुलबरगा के पार्लिमेंट कॉंस्ट्रेंसी में जीतने वाले मलिकार्जुन फर्गे सहाब जो गुलबरगा शहर के अंदर आर्टिकल 371 जेल आए एस्याइ वास्पेटल बनाए बहुत से डैलेटमेंट काम हुए उनकी शिकस्त कितने ओटों से हुई एक लाक ओटों से जायर ओटों से हुई और वो भी किस के सामने है कौन के सामने है आज कोन है है मेंबर अफ़ पार्लिमेंट कोन है उमेश जादव पूल से कंस्टन्सी के है उनों चिंचोणी केàyमेंटी वो चिंचोडी जो गुलबर गाप पार्लिमेंट पार्लिमेंट कंस्टन्सी में भी नहीं आता हूँ भीजर पार्लिमेंट k方 उनको दो लाख ओटों का फरक लाने की हिम्मत करते हैं तो बोगिए आप आप से पूछता हूँ मुसलसिल पांच साल आपने उनकी खामोशी देखा है मुसलसिल पांच साल आपके भाई की जद्द जहिद आपने देखी है मेरे लगाई देखी है क्या आप एक लाख ओटों का फरक नहीं कर सकते अगर यही मामला होता हम मुसल्मान है हमें फकर है हमारी तारीख पर हमें फकर है इस बात पर कि हमने दोस्तिया आई दुनिया पर हुकूमत की है हमें फकर है इस बात पर कि हम अदरो इंसाफ करने वाले हैं हम ऐसे हैसे मुमालिक पर भी हमने हुकूमत की जहां पर हमको जबान नहीं मालूम हो हमारे खुलफाइक राश्री हदरत अबुबकर सिद्धीक रजियल्लाव ताला हरूर के दौर में दो थियाई दुनिया पर हमारी हुकूमत कैसे हुई एक रिगस्तांच निकली वी एक खौम उस दौर के सुपर पावर रूम को रहशिकस देती अल्ला का करब है उस दौर में आईसे हिसाब करने वाले नहीं थे पेपर लेके फिर कैसा होता हमारी आबादियत की सुपर पावर के आबादियत की अबारे घोड़े इते उनके घोड़े इते जंग में फते जीत हासिल होना यह हिसाब किताब पेपर पे नहीं होता इसके लिए जो चाहिए वो मदबूत इरादा चाहिए उसके लिए जो चाहिए वो होस्वा जाहिए इसके लिए जो चाहिए वो सदाकत चाहिए इसके लिए जो चाहिए वो इनसाफ चाहिए आपके बीच पांच साल मसलसल तोर पर दो बार शिकस्त होने के बावजूद आपके बीच में रहा हूँ आपके लिए लड़ रहा हूँ मेरे वालिद मरहूम सादत हुसे नुस्ताज सहाब जो गुलबरगा के अंदर नहीं बलकर हैजराबाद करनाटगा के सबसे बड़े वकील है उनके जुनियर है यहाल संगी साथ मुझे सियासत में चंचा के लिए करने के लिए नहीं छोड़े मुझे समटा के लिए नहीं सिخाया है मुझे इक्तदार के लिए कॉंप्रमेस करना नहीं सिखाया है अगर मैं चाहता तो आट शायद कॉंप्रमेस कर सकता था हाथ जोड़के खड़ी हुने पर शायद मुझे भी इनाम मिल सकता खसाब मुसराद की जिसके कब्जे में मेरी जान जब तक जिन्दा हो गुलामिक की जन्जीर अपने गले में नहीं पेड़ूंगा अगर यह हर कप मुझे होगी तो मेरी मरभूम वालिद के रुख को तकलीफ होगी यह काम मैं नहीं कर सकता मेरे फित्रत में जुकुना कमजूर परना यहारी मिरे निजजल में नहीं लड़ाई लड़ रहा हो बहुत हिम्ट चुटा के लड़ रहा हो जो हिसाब कितार तुम्हारे पास है उसे ज्यादा हिसाब किताब मैं जानता हूं मुझे मालूम है यह लड़ाई आसान नहीं है मगर जो हालात यर्जंगी साहब ने बताये हैं ऐसी हालात में मैं सियासी समझ रखते हुए तजुरुबा रखते हुए अगर मैं कॉंप्रुमाइस करता हूँ तो मुझे कोई हक नी इस सियासत में रहने का मा आखिर तुमें क्या जवाब दूना